दर्शको नमस्कार इंबीसिन के खास मुलाकात इस प्रोग्राम में आप सभी का स्वागत है मैं हूँ आपका होस्ट संजे मिरे दर्शको आज गुजे पताते हुए बहुत खुशी होरी कि आज हमारे इंबीसिन के स्टूडियो में खास मुलाकात के लिए एक ऐसे शक्स है साथी साथ जिनका सम्मान 94.3 FM के और से किया गया है 94.3 FM के और से सर आपको पावर आफ हाउस नापपुर से नवाजा गया है दर्शको ये और कोई नहीं बलकि स्वर्गिय वासुदेरा ढोकने पाठी इनके जेश्ट सुपुत्र है सर आपका खास मुलाकार इसका रेक्र के मैनेजिन टारेक्टर हो और सीओ भी हो और इसके साथ आप नापपुर के जेसी आय संस्ता के उपाध्यक्ष भी हो तथा माता पिता वैश्टवी शिक्षन प्रसार्क मंडल के आप संचालक है इतने नहीं तो आप राज्यू गांजी राष्ट्रे वीचार मंच के संचाल है अब तक कि आपने शहरवास्यों के लिए नापपुर के अलक अलक परिसर में रहने के लिए शहरवास्यों के लिए काफी किभा दम में उनके सपनों का आशियाना बनाया है तो द रशको आए हम बात करते हैं आज के अमरे मैमान स्री घंज़ाम डोखने साब से सर खास मुलागा यह एक ऐसा करेक्रम होता है जिसके चलते दर्शिकों को काफी चानकरे मिलती है और आप भारत के 10 टॉप 10 बिल्डरों में से एक है यह हमारा सोभा गया है कि आज आप हमारे स्टूडियो में हैं तो आईए सिधा रुख करते हैं हमारे कुछ सवाल है उन सवाल है कि हो तो दर्शिकों यह रहा पहला सवाल घंशाम भुकने पटिल साफ से सर यूँ ही देखा जाता है कि बहुत सारे बिल्डर शहर में किन्टो आपका जो एजूकेशन है उनसे जादा है क्या कहना चाहोगे आखिरकार क्या है इसका राज बताईए हमें तो संजी जी इसमें राज वाली बात तो ऐसी कुछ खास है नि मगर मैं आपको थोड़ा संग्षित में बताना चाहूंगा दिखिए जब मेरा बैशलर्स ओफ इंगेरी हुआ सिविल इंगेरी में और वो भी नागपूर के वाइसेसी कॉलेज से फिर मैंने इसी शेत्र में याने अपने सिविल इंडेस्ट्री में एंबीए किया जो कि निकमान कवले से पोस्ट ग्रैजुएशन इन डिप्लोमा कंस्ट्रक्शन मैनेजमेंड करके हैं अब आपको देखेंगे कि जब अपन इस फिल्ड में आये हैं और इसी में अपनी विशारत अपने सिद्ध करने की कोशिश किया और इसी में अपना एजुकेशन पैटर्न लिया साथ ही मैं आपको बताना चाहूंगा इस माध्यम से कि मैं इस शेत्र से पिछले 20 साल से जुड़ा हूँ मैंने इस शेत्र में नोकरी से शुरुवात की और पिछले चार सालों से मैं अपना खुद का वेवस इसमें पिछले चार वर्षों से आपने अपनी एक खुद की संस्था भी बनाई है और वो संस्था चला कर भारत के दस उबरते हुए बिल्डरों में से आपका नाम बड़े सम्मान के साथ लिया जाता है यह मुकाम आपने आखिर कर कैसे हासिल किया दुखने साथ जी देखिए सर किसी भी संस्था को चलाने के लिए आप में दो चीजों की बड़ी आवशक्त करें दिये एक रहता है विजन और याने आपका उद्दिष्ट और दूसरा रहता है उसको पाने की जित और यह दोनों मेरे पिताजी से मुझे खुद के विरासत में लिए और जब मैंने इस शेत्र को चुना तो मेरे पिताश्री ने मुझे इस शेत्र के बारे में और एक शेत्र से जुड़ी हुई बहुत सारी ups and downs जो भी छोटी-मोटी चीजे रहती है और उसके बारे में समझाया और जब मैंने खुद इस शेत्र में अपना कदम रखा तो मैंने य सस्था में लगाया और आज आप जो देख रहे हैं उन सारी चीजों का जो निचोड का जो फल है वो मुझे इस तरह से मिला कि आज मेरे पास देश के मेरा नाम शामिल है और यह उपलब्दी मैंने अपने कश्टों से किये साथ ही साथ आप सभी लोगों का प्यार रहा है जी बिलकुब तो दर्श्पों कहते हैं ना कि यूही कभी किसी की तारिफ नहीं होती और कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती जो काम खाज करते हैं उन्हें रोश्टी प्रकाश दिखता है और जो काम नहीं करना चाते उनके जीवन में अंधेरा ही होता है मगर कुछ ऐसे भी शक्स है जो अपने जीवन में उचाला करना चाते हैं प्रकाश करना चाते हैं और यकिनन तर्ग की उनहीं मिलती है जिनके कदम पढ़ते रहते है ऐसे स्री घंशाम रोकने पटिल साफ की कदम पड़े और आज उन्होंने वो मुकाम हासिल किया कि भारत के दस टॉफटें बिल्डरों में उनके नाम का शुमार है और बड़े सम्मान के साथ उनका नाम लिया जाता है सर मेरा एक सवाल कुछ सामाजिक काम को लेके था कि यू तो ऐसा देखा जाता है कि शहर के अन्हें बिल्डरों के तुल्ना में आपका जो कामकाज है काफी सरान ही है सर आप कहीं दिक्कटेवें आपको आते हुए लेकिन आप इसे किस प्रकार से हैंडल करते हों क्या कहना चाहँ गया जी सर कि हमारे संस्ता में आप देखेंगे सी जैसे मैंने आपको कहा कि मेरा पोस्ट ग्रेजुएशन इन एडवांस कंस्ट्रक्शन मेनेजमेंट निकमर जैसे जिसको हम आयाम लेवल से कंपेर करते हैं उसमें हुआ है तो मैनेजमेंट यह मुझे सीखने के साथ तो मिला ही मिला और साथ ही साथ मेरे जो जगत उसको मैंने हर अपने जीवन के हर शनों में डाला है हर प्रकार के डाइमेंशन में डाला है आप चाहे मेरी संस्ता ले लिजे आप सामाजिक संगठल ले लिजे मेरे एम्पलाई में मैंने जो वैल्यूज इंडग किये हैं वो देख लीजे या मेरा खुद का पर्सनल डेव जीए कि मेरे व्यक्तित्व में मेरे पिता जी ने मेरे उपर चाप छोड़ी वो सभी को रूबरू हो सकती है जो भी मुझे पुराने पहचानने वालों है या जो मेरे पापा को जानने वाले हैं वो सब यह जरूर कहेंगे आपसे तो मैं इस प्रश्न का जवाब देते बागदवरी जिन्दगी में आपको अपने ऐसे एंपलाई बनाने पड़ेंगे जो खुद ही काम करे जिनको आप थोड़ी स्वायत्ता दे यानि जिसको बोलते है फ्रिडव और अगर आपने उनका सही तरह के से ख्याल रखा मेरे एक ओफिस भाई का भी मैं उत्ता ही ख्य बिल्कुल बिल्कुल के जैसे आपने जो बात कहीं का अफी बखुबी के साथ कही है और अकसर ये देखा जाते है कि जो संस्ता के जो चालक होते हैं उनका ये दाईत हुता है उनका ये काम होता है कि वे सभी को लेके चले और यही काम स्री घरशाम लोकने पाटिल назär note 1 म में वासुद्राव ढोकने पाटिल साहब का नाम बड़ी सम्मान के साथ लिया जाता है, बली आज वे आत्मा से शरीर से हमारे साथ न जुड़े हो, मगर उनके आत्मा है हमारे साथ है, और हमेशा वे अमर रहेंगे, उनके कामकाज आज भी लोगों के कई जिंदगिया उन्हो आज से भी करते हैं, पौटिस सब बताईये कि यूँ तो कई builder सामाजी कामकाज काफिव करते हैं। कि सामा जी काम करने से वे परहेज भी करते हैं, ऐसे में आपका काम जो है, वो सबसे अलब है, और सबसे हटके है, मेरा सवाल ये है, गंशाम जी, कि आपको इस सामा जी काम करने की प्रेड़ना कहां से मिली, क्या कहना चाहोगे, क्या पापा से मिली, या अन्ने किसी और से? कर वि allegedly है झेंज आपने सही कहा सही पचाना से से यह भी मुझे इस पापा से मेरे पिता शकली मेरे पिताशरी से कि विरासत में मिली . कंकर इसमें मेरे पास धा सी शाव चैलीन्ज था सब्सक्राहिसłeं जेंडेश पिताश्री के साथ जहां जा गया सामाजिक सहस्ताओं में मेरी मुलाकाते होती थी पर मेरी इत्ती अच्छा उठाक बैटक नहीं था मगर जब मैं इस मेरे पापा के गुजरने के बाद जो एक वाइड पैदा हुआ जिसको बोलते हैं खाली रिक्तस्तान तो वो मेरे परिवार ने महसुस किया वो मेरे पिताश्री के जो दोस्ते उन्होंने महसुस किया तो मैंने सोचा कि जब इत्ती बड़ी विरासत है इसको क मैंने इसको अपना एक जीवन का एक अमर बना लिया जैसे की मैं आपको बताना चाहूंगा अभी में जेसीये नागपूर में एक दम लुदश्य और इसका रिजन यह नहीं है कि मेरे पिताजी ने बोला, इसका रिजन यह है कि मैं मेरे पिताजी के कदमों पे पैर रखते हुए, सामाजिक शेत्र में भी दुनिया को जो हमने पाया है, वो वापस लटाने की छोड़ी सी कोशिश करना चाहता हूँ, आपके मात्यम से मैं यह कि जनता पो बुरूना, बिलकुल, बिलकुल के उनके नक्ष्ट कदम पे आप चलते हो, और चलते रही है, क्योंकि कहते हैं, कि हिमा लया कि है पुकार, बहादुरो, बढ़े चलो, बढ़े चलो, बढ़े चलो, ढोणे पाटिल साव आगे पढ़तेश रो, तो तर्श्य को खास उलाकात इस करेकर में वक्त हो चालाई बेक का मिलते हैं इस अंतलाल के बात करें और पाएं खुद का घर 2021 तक जल्दी कीजिए अंतिम दो यूनिट उप लफ संपर करें 750-77030-20 खास उलाकात इस करेकर में आप सभी का स्वागत है जिन दर्शको ने अब भी बीवे अपने टीवी सेर्स शुरू किया उनको मैं पता दू कि दर्शको इन बीसें के स्टूडियो में खास मुलाकात इस करेकर में के लिए भारत के 10 टॉप 10 बिल्डरों में से एक जिनका शुम आपका भी स्वागत करते हैं और बढ़ते हैं घंशा लुपने पठील की ओर और करते हैं उनसे ये सवास आज कि भागदौ बरिज जिंदगी में कोरोना मामारी से सभी शेत्रों को जगजोर के और ज़ंजोर के रखा है इस आपदा में आपने अपने ग्रहको को खुद जिसके चलते चाहे आपके गरहा को या संस्ता के काम करने वाले दिकारी पदा दिकारी हो या करमचारी हो या आपके फैमिली हो या आफ हो इसके बारे में आपका क्या प्लैनिंग है और क्या कहना चाहूंगे पहले तो मैं आपको यह बताना चाहूंगा कि आपके इस सवाल के के लिए पहले तो मैं आपका धन्यवाद करूंगा आपने बहुती सही समय पे सही सवाल पूछा देखिए यह जो महामारी है यह हम में से किसी को नहीं मालूमती कि आने वाली है या इसका कोई प्रभाव हमारे जिंदगी में पढ़ने नीशी जिंदगी में या हमारे संस्था हो की जिंदगी में पढ़ने वाला है हम सभी के लिए यह कोरोना वाइरस एक नई चुनोती लेके सामने आया है तो इस चुनोती बड़े करोना वाइरस के काल में अगर मैं अपने शेत्र रियन इस्टेट के बारे में बोलू तो मैं आप सबको यह बताना चाहूंगा कि यस इसका हमारे शेत्र भी उत्ता ही प्रभा पढ़ा है जित्ता बाकी इंडस्ट्रियल सेक्टर पे भी पढ़ा है मगर आपको यह बतायते हुए बड़े आनन के साथ और बड़े फक्र के साथ बताना चाहूंगा कि इस कोरोना माहमारी के खतम होते ही खतम होते ही यह जिसका प सकते हो कि बिल्डरों को और रियलिस्टेट डवलपर्स को कैसे खुशी मैसुस होते होगी सिसका रीजन हिए नहीं है सर इसका रीजन हिया है कि इस महामारी ने हम जैसे सां आम आत्मीयों को सिखा दिया है पहले क्या होता था सर हमारे पुरूव जग हमको सिखाते थे कि अब उसके रिटर्स जो है वो पहले से आते नहीं थे फिर आया रियनिस्टेट सेक्टर को और एक एक और चुनती आई जिसका नाम है mutual fund जैसे फिर share market आया तो संजी जी आप ये देखिएगा कि mutual fund share market उसके बाद में सोना इन सारी चीजों को लोगों ने समझा कि क्या ये हमें साथ दे सकते हैं क्या इन सब चीजों से हमारी जो निवेश थी वो सिक्योर रह पाएगी तो इसका जवाब उन सब को मिला कि नहीं क्योंकि सोने का भाव आपने देखा कैसा गिरा आपने देखा share market किस तरीके से बुरे तरीके से गिरा आपने देखा किस तरीके से mutual fund का हालत खराब हो गया मगर इन सब चीजों में आपने जरूर नोटिस किया होगा किसी भी plot के rate कम नहीं हुए किसी भी apartment के rate कम नहीं हुए तो लोगों को ये समझ में आ गया कि आज की इस चुनोती वरी जिंदगी में real estate ऐसा शेत्र है जिसने उनको बड़े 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 अदब के साथ और बड़े कसके पकड़े रखा है उनकी हिम्मत बांधी हुई रखी है तो ये उनके दिमक में समझ में आ गया और इसी समय गवर्मेंट ने भी दो तीन अच्छी स्टेप्स लिए जैसे कि अभी interest rate भी बहुत मीचे चल रहा है आपको आपकी जानकरी ले बताओ पह लग गया तो एक confidence आगया मार्केट में दूसरा चीज है हुआ इस करोना काल में कि जो लोग property सर्च करने निकलेते उनको मालूम है कि interest rate कम है सबसे कम निवेश के लिए सबसे best choice है property और तीसरी चीज उनको ये पता चल गई कि आज की डेट में रेरा रजिस्टर्ट प्रोजे को एक positive sentiment भेजना है कि लोग जो डर रहे हैं कि मेरी नोकरी रहेगी नहीं रहेगी मेरा business फिर से पूरवर रूट चलेगा नहीं चलेगा अगर central government से मैं गुजारिश करना चाहूंगा आपके मात्यम से कि अगर वो ये positive sentiment इस market में बानना चालू करे कि जन मानस में एक अच्छ मार्गेट में चले गया तो मैं आपके सब आप सबको ये वताना चाहूंगा कि रियल स्टेट बहुत बड़ी तरीके से उबर के आने वाला है 2030 तक तो अगर आप मानक दंडों का सुने तो 2030 में सबसे बड़ी industry करके साबित होने वाली है संजी जी बिलकुर बिलकुर को कि लोगों के पास पैसा बहुत है। मैं आ कुछ ना कुछ भे अच्छे काम के जुवार में रहते हैं कहने का तत्परिया वे निवेश करना चाहते हैं इसलेके पटिक सर्देरा एक सवल आपसे यह भी था कि सर्ध यदि हमारे दर्शक जो इस समय में लाकों की ताधार ने खास मुलकात प्रोग्राम के जरीए आपको गौड से देख भी रहे हैं मैं उनी के लिए कहना चाहता हूँ कि सर यदि हमारे दर्शक आपके Real Estate में निवेश करना चाहते है तो इसका कितना फाइदा उन्हें हो सकता है क्या आपकी जो संस्ता है आपके संस्ता में इंवेस्टमेंट करने से क्या उनका भविशा उजवल हो सकता है ढोकने पठी साथ आप हमारे दर्शकों को मारगदर्शन कीजिए और बताइए कि कितना महतोपूर्ण है निवेश करना और इसका कितना प्रतिशक फाइदा हमारे दर्शकों को हुगा क्योंकि दर्शक आज ट्रस्ट करते है लेकिन उनको ट्रस्ट करने वाला सही व्यक्ति चाहिए अगर व्यक्ति मिल जाता है तो यकिनन लोग आज भी अपना आशियाना खरीदने के लिए बनाने के लिए पूरी तरह से तयार है और आपका तो नाम है क्योंकि भारत के तो संजी जैसे मैं आपको पिछले सवाल पर आपको बताई रहा था कि आज भारत के भारत में अगर आप ब्यास दरों को देखेंगे पहले जो सवा नौ परसेंट से साढ़े दस परसेंट तक ब्यास दर चलते थे जी वो आज आके रुके हैं 6.85 तो 7.25 तो आप ये देखिए कि ब्यास दरों में ही धाई से 3% की गिरावट है और इस गिरावट का फाइदा आप 25 सालों में अगर काउंट करेंगे तो इसमें आपके सारे दर्शकों को मैं बड़े हर्श उल्लास के साथ बताना चाहूंगा कि आप ये देखिए कि अगर आपका 20 साल का आपका लोन टेन दूसरा मैं आपको मुद्दा ये बताना चाहूंगा कि आज महाराष्टा गवर्मेंट ने स्टैंप ड्यूटी पे जो 3% की गटोर्ती की है जो की डिसेंबर के बाद और 1% बढने वाला याने 4% लगेंगे तो आपको ये बताना चाहूंगा पहले 6% की स्टैंप ड्यूट तो आधे स्टैंप ड्यूटी का जो रिडेक्शन हुआ है उसका भी बेनिफिट कस्टमर्स को मिलने वाला है इसमें आपके कम से गम मैं बता रहा हूं 60-70,000 अगर आप एक 20-25 लाग की साधरन प्रॉपर्टी पकड़ते हैं तो इसमें भी आपका अच्छा-कासा सेविंग ह हो रहा है दूसरा एक और important चीज जो बता रहा हूं रेरा registration जिन प्रोजेस का हुआ है यानि आपका जो यानि जो हर common आदमी के दिमाग में एक रहता है कि मैं जूस प्रॉपर्टी में अपने इतने महनत के पैसे invest कर रहा हूं क्या वो प्रॉपर्टी सही है क्या उसका title clear है क क्या वो प्रॉपर्टी टाइम पे complete होगी क्या वो प्रॉपर्टी में मुझे जो specification बोले गए क्या वही मिलने वाले इन सारे सवालों को जवाब देने वाला पहले कोई नहीं था पर आज रेरा registration किये हुए projects में इन सारे सवालों का जवाब और जवाब दे ही रखने वाली स संस्ता जिसका नाम हेरेरा वो आ गई है तो मैं आपके दर्शलकों को इस माध्यम से कहना चाहूंगा कि आज के जैसा माहूल याने पिछले अगर आप 30 साल देखेंगे या मैं बहुंगा 2010 से लेके 2014 तक जो माहूल नहीं था इस industry में मैं आप सभी दर्शलकों को बताना चाह यह डिसेंबर के बाद जब करोना वाइरस से हम बाहर निकल जाएंगे तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया अपना रेपो रेट फिर से एड्यस करेगी तो इंटरस रेट फिर बढ़के साड़े आठ के आसपास चले जाएंगे तो मैं आपके दर्शलकों को इस माध्यम के अ यहने शहर के निवास में आ जाएगा जो कि आज नागपूर मेट्रो रिजिन में आता है तो आपको यह बताना चाहूंगा कि अगर निवेश के एंगल से आप मेरे प्रॉपर्टी में इंवेस्ट करना चाहते हैं तो एक तो समय बढ़िया है दूसरा आपको रिटर्स ऑन बहुत ही जबर्दस मिलने वाले हैं तो संजी जी मैं आपको शुक्रियादा करना चाहूंगा कि आपने इस माध्यम से मुझे कस्टमर्स को यह बताना चाहूंगा और मैं फिर से एक बार करना चाहूंगा आपके सारे दर्शुकर से कि आप कहीं भी प्रॉपर्टी लीजे नागपूर में, बंबई में, पुना में, मगर आप प्रॉपर्टी ज़रूर लीजे क्योंकि यह सही समय है निवेश करने के लिए मैं आपसे फिर से गुजारिश करना चाहूंगा इससे बहतर समय आने नहीं वाला यह सबसे सही समय है प्रॉपर्टी में निवेश करने का दन्यवाद विरकों सही समय पे सही कामकाज हो जब हो जाता है तो उसे ही कहते है कि सही काम होना ढोकने पटिल साफ डबलु केडी यह एक बहुत ही जबर्दस ऐसा नाम है प्लीज हमारे दर्शिकों को डबलु केडी का थोड़ा एक स्प्रेंड करके बता हिए जी जी सर देख दर्शिकों के माद्यम से दर्शिकों के बताना चाहूंगा कि डबलु केडी इस नतिंग बट यह मेरे पापा के जो नाम है उनके तीन इनिशेल है वासुदेव केशर और डूपने और मैंने मेरे जिंदगी में मेरे प्रेंडना स्थान मेरे पिताशिर को समझाए तो मैंने नहीं के नाम से कंपनी चालू की और यह कंपनी में जो भी होगा आगे जैसे इस कंपनी का जो भी डिविजन बनेंगे जैसे मैं आपको बताना चाहूंगा कि मैं एजूकेशन सेक्टर में भी जा रहा हूं अभी मैं उसके बाद में इंटरेंटेंट में इंडस्टी में जा किया हूँ इसी नाम से होगा और मैं दर्शकों को यह बताना चाहूंगा डबलू केड़ी यह एक साधरान ओर्गनाइजेशन जैसे आपने बाकी कंपनियों के मेरे जो आपने उनका भी नाम सुना है मगर मैं आपके सारे दर्शकों को आपके माद्दम से यह पक्का बताना चाहूंगा इस और्गनाइजेशन में इस और्गनाइजेशन की निव इस और्गनाइजेशन का ज़स्बा इस और्गनाइजेशन की विजन ऐसे रखे गए हैं कि यह और आगे आने वाले पास सलों में ऐसा बड़ा नाम करेगी कि आप देखते रह जाएंगे बिल्कुल बिल्कुल जो नहीं क्या और हम यही दुआय करते हैं उपर वाले से आपका काम कास बढ़े और सभी हमारे दर्शकों को इसका जाज़ जादा लाफ हिले क्योंकि आपके लिए यही कहना चांगा के happiness is the everyday sunshine of your life और हमारे दर्शकों को भी एक सूरत की एक ऐसी ताज़गे मिले किरने मिले और उनका जीवन में रोशन मान हो तो दर्शकों यह थे खास बुलाकात इस कारेक्टरम के आज के हमारे मैमान स्री घंशाम डोहने पाटिल साहब जिन्होंने आप से रुबरू करवाएंगे तब तक दीजे मुझे इचाज़त और आप देखते रहे आपका पसंदिदा प्रोग्राम खास मुलाकात सर आज आप हमारे खास मुलाकात इस कारेक्टरम के लिए इंवीशिं के स्टूडियो में समय पर समय निकाल के आये इसके लिए मैं त आपने दर्शकों को से जो कि 14 लाग दर्शक मैं सारे दर्शकों को बताना चाहूंगा कि इस डिजिटल माध्यम में इन बीसेन ने जो अपना महत्व का योगदान दिया है वो भी एक सरानी है और आप सभी लोगों ने मुझे यहां आम्मंत्रित करके गौरान बीत किया है बिल्कुल और जिस प्रकार से जो इतने जो तो तादाथ में जो जो तर्शक बड़ ए है अर जो काम चा cał आर अगवार जो है इन के पीछे हमारे बैग बॉन हमारे गौर फॉदर जो है जनाफ सिराज भाई शेख है और उनके सभी फिक काम करने वाले हमारे इमरान भाई शे आपका अबी कामकाद इसी प्रकाद से फलता और फुलता रहेगा यहीं दुआए करते हैं और फिर से मिलते हैं फिर किसी नए प्रोग्राम में आपके साथ तब तक दीजिए मुझे अजाज़त नमस्कार